आज का हमारा autocad tutorial सेशन हम स्टार्ट करते हैं। आज भी हम कुछ मॉडिफाई कमांड देखेंगे, जो हमारी रिमेनिंग मॉडिफाई कमांड बची हुई थी या मॉडिफाई टूल्स जो बचे आज हमको देखेंगे। आज के टूल्स जो है वो थोड़े से इम्पोर्टेंट भी हैं और शायद जनरली आप यूज़ भी नहीं करते हो, उनकी जगह आप दूसरी कमांड यूज़ करते होंगे, तो इसको देखिएगा, ये काफ़ी हेल्पफुल है और ज़रूर आपके काम आएंगी। सो, आज का पहला टूल है हमारा align टूल, या जिसे हम बोलते हैं align command. इसका शॉर्टकट है एल, ठीक है। आप मॉडिफाई सेक्शन में अगर सेक्शन में अगर जाएंगे या मॉडिफाई रिबन में आप जाएंगे तो आप यहाँ इसे देख सकते हैं। मॉडिफाई रिबन में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा align, ठीक है। Align जैसे कि आपको नेम से ही क्लियर होगा, ये अलाइनमेंट के लिए यूज होता है। फॉर एग्जांपल आपको ऑब्जेक्ट को align करना है किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के रेफरेंस में, तो वहां हम यूज करते हैं align टूल, ठीक है, या align command हम यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जिससे हमारा ये ऑब्जेक्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये रेक्टेंगल ऑब्जेक्ट जो है, मुझे इस ऑब्जेक्ट के रेफरेंस में क्या करना है, align करना है, यानी जो इसका डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में मुझे इसे भी क्या करना है, इसका अलाइनमेंट करना है। तो अपन यहाँ पर क्या यूज करेंगे, align टूल यूज करेंगे। उसको यूज करने के लिए शॉर्टकट क्या है, एल, या आप कमांड वहां से भी ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ से भी कमांड आप यूज कर सकते हैं align टूल के लिए। यहाँ से हमने एक्टिव करा, तो कमांड एक्टिव करने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना है, उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है जिसे हमें align करना है। तो हमें align इस ऑब्जेक्ट को करना है, इसलिए हम इसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट हमने करा। सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे कि हमारा फर्स्ट पॉइंट सिलेक्ट करेंगे ऑब्जेक्ट का, जिसे हमें सोर्स ऑब्जेक्ट से मैच करना है। फॉर एग्जाम्पल हमने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, एंटर करेंगे। अब हमारा इसका हम फर्स्ट पॉइंट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो डेस्टिनेशन है उसका फर्स्ट पॉइंट सिलेक्ट करा। इसी तरीके से यहाँ पर हमारा सोर्स ऑब्जेक्ट का फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और जो हमारी डेस्टिनेशन ऑब्जेक्ट है उसका सेकंड पॉइंट, ये हमने सिलेक्ट करने के बाद क्या करा, इसे हमने एंटर करा। तो ठीक है, अब यहाँ पर ये आपसे पूछता है कि हमें ऑब्जेक्ट को स्केल करना है या नहीं, ठीक है। तो हमें अभी इस केस में इसको ऑब्जेक्ट को स्केल नहीं करना है और बाय डिफॉल्ट ये नो होता है, तो हम नो करेंगे। तो यहाँ देखेंगे ऑब्जेक्ट क्या हो गया है, डेस्टिनेशन ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में क्या हो गया है, align हो गया है, ठीक है। इसी के हम अदर टाइप्स भी देखते हैं कि अगर एक, एक से ज्यादा दो ऑब्जेक्ट हो तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास ये दो ऑब्जेक्ट है, तो अब इन दो ऑब्जेक्ट को हम कैसे align करेंगे, तो यहाँ पर हम देखते हैं वापस align command, align हमने एल शॉर्टकट एंटर करा। हम अब पूरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, वापस वही process, enter, first point to first point, second point to second point and then enter, ठीक है। यहाँ पर भी हमें नो करना है तो हम नो करेंगे, तो देखेंगे आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या हो गया है, align हो गया है। इसी तरीके से हम तीसरा केस समझते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये ऑब्जेक्ट है, तो अब देखिए दोनों की स्केलिंग में डिफरेंस है, इसका साइज कुछ चेंज है और इसका साइज क्या है, डिफरेंस है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, align टूल हमने यूज करा, पूरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, ठीक है, first point, to first point, second point to second point, ठीक है, एंटर करेंगे। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट को स्केल भी करना है। स्केल मींस कि हमें इस ऑब्जेक्ट को इस स्केल साइज पर लाना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यस पर क्लिक करेंगे। तो आप देखेंगे कि हमारा ऑब्जेक्ट भले ही बड़ा था लेकिन अब वो क्या हो गया है, स्केल हो गया है हमारे डेस्टिनेशन ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट कमांड है, खास तौर से जो मैकेनिकल ब्रांच से स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, और आर्किटेक्चर और इसी तरीके से हमारे जो आर्किटेक्ट्स हैं उनके लिए भी, और ड्राफ्टमैन वगैरह, और सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से वर्क कर रहे हैं। तो इस टूल को आप यूज करके जरूर देखिएगा। इसी तरीके से सेकंड टूल से या हमारी सेकंड मॉडिफाई कमांड है उसे हम बोलते हैं join command. Join command नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि किसी भी दो ऑब्जेक्ट को ज्वाइन करने के लिए यूज होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि यहाँ हम किस तरह के ऑब्जेक्ट्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इस एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर समझते हैं कि जैसे हमारे पास ये join command है, ठीक है, हम इसको कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑब्जेक्ट हैं, फर्स्ट ऑब्जेक्ट ये है और सेकंड ऑब्जेक्ट ये है। देखिए ये दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट है, इन्हें आपस में हमें ज्वाइन करना है। तो हमें Joint कमांड यूज करना पड़ेगी। Joint कमांड आपको यहाँ मिल जाएगी, मॉडिफाई जो आपका रिबन है वहां पर आपको Joint कमांड मिल जाएगी, आप यहाँ पर इसे देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए Joint कमांड, ठीक है, Joint कमांड यहाँ पर अवेलेबल है, आप इसे यूज करिएगा। तो देखिए हम फर्स्ट कैसे यूज करेंगे, हमने शॉर्टकट यूज करा, जे एंटर करा, फर्स्ट ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, सेकंड ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, then enter, ये दोनों को मिला के एक ऑब्जेक्ट बना देता है। लेकिन आप कहेंगे कि इसको हम बाकी कमांड से भी यूज कर सकते हैं, बिल्कुल आप यूज कर सकते हैं, लेकिन कुछ जगह पर आपको Joint कमांड की ही यूज होंगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारा ये ऑब्जेक्ट हम देखते हैं पहले, ठीक है, ये हमारा रेक्टेंगल दिख आपको रहा है, लेकिन ये क्या है, लाइन ऑब्जेक्ट से बना हुआ रेक्टेंगल है। हमें इसे पॉली लाइन में चेंज करना है। तो हम चेंज करने के लिए क्या करेंगे, देखिए हमने पूरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, सिर्फ रेक्टेंगल पोर्शन को, और हमने क्या यूज करा, Joint कमांड। तो देखिए इसने इस रेक्टेंगल को भी काय में चेंज कर दिया है, polyline object में। क्लियर है ये चीज। तो यहाँ पर आप सिर्फ लाइन को ज्वाइन ही नहीं कर सकते, आप उन्हें polyline object में भी चेंज कर सकते हैं। चलिए इसी का हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अभी भी देखिए मैंने इसको अंडू करके लाइन कमांड से बनाया है। अब मैं क्या करता हूँ, पूरे होल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ, Joint कमांड यूज करता हूँ, जे इंटर। तो देखिए इसने पूरे ऑब्जेक्ट को एक polyline object में चेंज कर दिया है। तो Joint कमांड का सबसे बड़ा बेनिफिट ये भी है, तो ये भी काफी ज्यादा यूज होगी जब आप ऑब्जेक्ट्स को polyline object में चेंज करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट टूल जो हम यूज करने वाले हैं उसे हम बोलते हैं Break tool या break at point. ये दोनों ही कमांड आपको मॉडिफाई सेक्शन में मिलेंगी या मॉडिफाई रिबन में मिलेंगे। यहाँ पर आप मॉडिफाई रिबन में देखेंगे break and break at point, दोनों में डिफरेंस क्या है हम दोनों को समझ लेते हैं, ठीक है। हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास दो लाइंस हैं, तो यहाँ पर देखिए लाइंस क्या है, एक सिंगल लाइन है यहाँ पर। अब फॉर एग्जाम्पल अगर इस लाइन को आपको Break करना हो, किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस के ऊपर Break करना हो, तो हम इसे Break कैसे करेंगे? तो Break के लिए शॉर्टकट है बी आर, आपने एंटर करा, ठीक है। एंटर जहाँ पर आप करेंगे, ठीक है, वही आपकी फर्स्ट लोकेशन भी हो जाती है। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर एंटर करा, ठीक है, तो यही हमारी फर्स्ट लोकेशन है, ठीक है, यही आपकी फर्स्ट लोकेशन है जहाँ से Break हो रहा है। और इसको सेकंड पॉइंट के आप डिस्टेंस के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल इसकी डिस्टेंस मैंने लिख दी टेन, टेन एंटर करा, तो इसने क्या करा, टेन जो यूनिट था वहाँ तक इसने इसे क्या कर दिया, ऑब्जेक्ट को Break कर दिया। तो जब भी, भी आपको दो पॉइंट Break करना हो, it means कि आपको दो सेपरेट ऑब्जेक्ट चाहिए, लेकिन बीच में जो ऑब्जेक्ट है वो भी आपको क्या चाहिए, वहाँ पर रिमूव करना है, तो उस केस में अपन Break यूज करेंगे। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक सर्कल है, इस पर हम Break यूज करके देखते हैं। Break command, break tool हमने यूज करा, ठीक है। तो देखिए जिस पॉइंट से हमने स्टार्ट करा ये वहीं से इसको Break कर रहा है। अभी मैं 2021 यूज कर रहा हूँ AutoCAD वर्जन, इसलिए उसमें ये फैसिलिटी है कि मैं यहाँ पर उसको लेंथ भी दे सकता हूँ, और चाहे तो आप इसे सेकंड पॉइंट से सिलेक्ट करिए, ठीक है। जैसे मैंने सेकंड पॉइंट ये सिलेक्ट करा तो देखिए इसने इतना ऑब्जेक्ट क्या कर दिया, Break कर दिया। तो ये Break Command का यूज है। अब break at point का क्या यूज है वो आप समझते हैं। तो break at point भी हमें क्या मिलेगा, यहीं पर ही साइड में मिल जाएगा ये कमांड भी। देखिए यहाँ पर break at point, ठीक है। Break at point क्या करता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर Break करेगा। फॉर एग्जाम्पल हमने इसको यूज करा, बी आर ए के break at point नीचे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमने देखिए इस पहले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट को हमें डिस्टेंस देना है कि हमें इसको Break कहाँ से करना है। फॉर एग्जांपल हमें इसे मिड से Break करना है, तो मिड पे हमने क्लिक करा, ये देखिए मिड के अबाउट ये दो पॉइंट में चेंज हो गया है, ठीक है। अब मैं इसको अंडू करता हूँ, वापस इसको सिंगल ऑब्जेक्ट बनाया। अब मैं इसे क्या करता हूँ, इस ऑब्जेक्ट को मुझे एक डिस्टेंस लेते हुए करना है। डिस्टेंस लेते हुए करना है तो कैसे करेंगे, तो वापस हमने वापस कमांड को एक्टिव करा, ठीक है। ये सिंगल ऑब्जेक्ट है। अब हम इसे break at point करते हैं, break at point, ठीक है। और हमने इसका मिड पॉइंट लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसने मिड पॉइंट पर इसे Break कर दिया। वापस इन्हें ज्वाइन करना है तो आप Joint कमांड से भी यूज कर सकते हैं। तो ये वापस क्या हो जाएँगे, ऑब्जेक्ट ज्वाइन हो जाएँगे। क्लियर है ये चीज, ठीक है। तो यहाँ पर ये कमांड जो है आप break at point सिंगल जब आपको एक Break चाहिए तब आप यूज कर सकते हो, और अगर कोई डिस्टेंस वाला Break आपको चाहिए ऑब्जेक्ट को Break करने के लिए तो उस केस में अपन ये यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, अब मैं इसे डिस्टेंस देता हूँ फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, यानी इस पॉइंट के अबाउट कहाँ तक मुझे इसे करना है, ठीक है। तो मैं फॉर एग्जाम्पल मैंने ये टेन एंटर करा, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट पर।
तो देखिए इसने ऑब्जेक्ट को जो है Break नहीं करा है, क्योंकि इसने को हमने डिस्टेंस क्या दी है, सही से डिस्टेंस नहीं दी है। क्लियर है ये चीज, ठीक है। तो जब आप डिस्टेंस सही से देंगे तो ही ये Break होगा, और नहीं तो पॉइंट सही से सेलेक्ट करिए, आपका ऑब्जेक्ट Break हो जाएगा। इसी तरीके से इसके रिस्पेक्ट में हम करते हैं break at point, break at point, हमने कमांड ली, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा और हमें इस पॉइंट पर इसे Break करना है। तो ये देखिए ऑब्जेक्ट हमारा Break हो गया। तो ये कमांड काफी यूज होगी जब आप टिपिकल केसेस में वर्क करेंगे तो आपके लिए काफी यूजफुल रहेगी। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट टूल्स जो है हमारे पास मॉडिफाई सेक्शन में या मॉडिफाई रिबन के अंदर, वो है ओवरकिल। ओवरकिल आप लोगों ने शायद, अगर आप AutoCAD न्यू यूजर हैं तो आपने शायद इसको सुना नहीं होगा कि ओवरकिल कमांड भी होता है। ओवरकिल शायद नेम से ही क्लियर हो रहा होगा। ओवरकिल इट मीन्स कि जब ऑब्जेक्ट एक दूसरे के ऊपर ओवर होते हैं, यानी एक दूसरे के ऊपर होते हैं या मल्टीपल कॉपीज होती हैं, तो उस केस में ये क्या करता है, ऑब्जेक्ट्स को किल करता है, यानी duplicates ऑब्जेक्ट को डिलीट करता है। ये मॉडिफाई सेक्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर निशान भी जो है एक रूम का बना हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है डिलीट डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट। तो यहाँ से आप डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट्स को भी क्या कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। बट आप कहेंगे कि हम डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट को डिलीट क्यों करें। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख रहे हैं इस रेक्टेंगल के अंदर मल्टीपल डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट्स हैं, लेकिन आप कहेंगे कि इन्हें हम डिलीट क्यों करें, ठीक है। ये भी क्लियर है कि इन्हें डिलीट क्यों करना चाहिए। देखिए यहाँ पर देखेंगे आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट है, तो इन्हें हम डिलीट क्यों करें, हमें डिलीट करने से क्या बेनिफिट होगा। तो जब आप इसका प्रिंट लेंगे तो प्रिंट में इसकी थिकनेस क्या होती आती है, हर बार इंक्रीज हो जाती है, जितने ज्यादा आपके क्या होंगे डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट एक दूसरे पर overlay हो रहे होंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको जब अगर प्रिंट लेना है और वो प्रिंट एक जैसा हो तो उस केस में भी आप क्या करेंगे, ओवरकिल को ही यूज करेंगे। इसी तरीके से अगर आप इस कमांड को एक्सपोर्ट करते हैं, किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में लेकर जाते हैं, फॉर एग्जांपल इस ड्राइंग को, सॉरी ड्राइंग को अगर आप किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में लेकर जाते हैं तो वहां पर वो इसे क्या करता है, रीड करता है, क्योंकि जितने ज्यादा ऑब्जेक्ट होंगे वो उन्हें उतना ज्यादा रीड करेगा। तो वहां पर भी आपके लिए क्या होता है, ये जरूरी है कि आप डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट को या overlay ऑब्जेक्ट को क्या कर लें, आप यहाँ पर डिलीट करते हुए जाएं। तो इसे हम यूज कैसे करेंगे वो देखेंगे। इसका शॉर्टकट है ओवी, और वहां से भी आप यूज कर सकते हैं। ओवी हमने एंटर करा, उसके बाद हम ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। हमने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, सिलेक्शन प्रोसेस हमारा, ठीक। उसके बाद हम एंटर करेंगे तो हमारे पास एक विंडो ओपन हो जाता है। विंडो में आपके पास ऑप्शन है कि आप टॉलरेंस क्या रखना चाहते हैं या आपको किन ऑब्जेक्ट को इग्नोर करना है, तो वो आप यहाँ से ले लीजिए जिन्हें इग्नोर करना है, और नहीं तो बाय डिफॉल्ट पे वर्क करना है तो सिर्फ ओके करिए। तो आपको नीचे देखिए नीचे उसने बोला है टू duplicates डिलीटेड, ठीक है, जीरो ओवरलैपिंग ऑब्जेक्ट। क्लियर है ये चीज? इट मींस कि यहाँ पर उसने क्या करा है, जो डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट थे, जो एक जैसे दिखने में ऑब्जेक्ट थे, जो एक दूसरे पर ले कर रहे थे, उन्हें इसने डिलीट कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको मूव करके आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ देखिए कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, इसने सभी डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट को डिलीट कर दिया है। अब इसी तरीके से यहाँ पर हम एक ड्राइंग पार्ट भी देख लेते हैं कि ड्राइंग पार्ट में आपको कैसे वर्क करना है। तो यहाँ पर अगर आपको ये ड्राइंग विजिबल है, ठीक है, आपको स्क्रीन पे विजिबल हो रही होगी, ठीक है, और अगर विजिबल नहीं हो रही तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, इसको मैं इसका कलर जो है वो चेंज कर देता हूँ, अगर चाहे, इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि आपको वो विजिबल हो जाए, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अब देखिए आपको विजिबल हो रहा होगा ये ड्राइंग। तो इस ड्राइंग के अंदर मल्टीपल Overlay ऑब्जेक्ट हैं जो आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे, ठीक है। मल्टीपल Overlay भी ऑब्जेक्ट है और शायद डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट भी हो। तो अब हम उसे कैसे किल करेंगे, तो हम यहाँ पर Overlay यूज करेंगे। तो Overlay के लिए हमने शॉर्टकट ओवी यूज करा, ठीक है, विंडो सिलेक्शन के थ्रू हमने इसको पूरा सिलेक्ट करा, देन हमने क्या करा, एंटर करा, ठीक है, देन बाय डिफॉल्ट ओके, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए इसका हमारे नीचे क्या आया है, 3 डुप्लीकेट डिलीटेड, 57 ओवरलैपिंग ऑब्जेक्ट्स। कितने हैं यहाँ पर, 57 ओवरलैपिंग ऑब्जेक्ट को क्या करा है इसने, डिलीट करा है, जो आपको विजिबल नहीं थे। तो इस कमांड का बहुत ज़्यादा यूज होगा जब आप प्रोफेशनल वर्क करेंगे या आप एक्सपोर्ट करेंगे कहाँ पर, या आप इसका प्रिंट लेंगे, तो आपको वहाँ पर आगे जाके बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है। तो आज के हमारे इस वीडियो सेशन के अंदर आज हम इतना ही पोर्शन कवर करेंगे, ठीक है। और बाकी के जो रिमेनिंग कमांड्स है, मॉडिफाई कमांड जो है, उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो सेक्शन में ज़रूर देखेंगे, ठीक है। So friends.